स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में। तो आज वीडियो में देखेंगे नाइन क्लास का नागरिक शास्त्र लोकतांत्रिक राजनीतिक वन जो किताब है नागरिक शास्त्र का, उसका सभी चैप्टर का mcq सुपर फास्ट रिवीजन, सभी चैप्टर का जितना भी चैप्टर है सभी चैप्टर में क्या क्या इंपॉर्टेंट mcq आ सकता है बोर्ड एग्जाम में, सभी mcq को देखेंगे। ठीक है, तो पहले आते हैं पहला चैप्टर लोकतंत्र क्या और लोकतंत्र क्यों, इससे क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है फटाफट देखते हैं। इनमें से कौन सा तर्क लोकतंत्र के पक्ष में अच्छा नहीं है, लोकतंत्र के पक्ष में कौन सा तर्क अच्छा नहीं है वो बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा चौथा नंबर ऑप्शन, लोकतांत्रिक देश दूसरों की तुलना में ज़्यादा समृद्ध होता है, ये अच्छा नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं कि लोकतांत्रिक देश जो रहेगा दूसरे की तुलना में ज़्यादा समृद्ध ज़्यादा अमीर रहेगा, है ना, तो ये गलत है, यानी अच्छा पक्ष नहीं है। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र में अकाल और भूखमरी की संभावना कम होती है, यह तर्क देने का इनमें से कौन सा कारण सही नहीं है। तो कहा जाता है कि लोकतंत्र में अकाल और भूखमरी की जो संभावना कम होती है, तो ये जो तर्क दिया गया है तो इस तर्क का कारण सही कारण कौन नहीं है वो बताना है। तो इसमें देखो, लोगों को कोई भी तर्क मानने और उस पर आचरण करने की स्वतंत्रता है, ये गलत बात है, बाकी सब सही है। विपक्षी दल भूख और भूखमरी की ओर सरकार का ध्यान दिलाता है, इसलिए ज़्यादा अकाल और भूखमरी नहीं होता है। दूसरा, ये स्वतंत्र अखबार देश के विभिन्न हिस्सों में अकाल की स्थिति खबर के बारे में खबरें दे सकते हैं, तो ये भी सही है। सरकार को अगले चुनाव में अपनी पराजय का डर होता है ना, अगर अकाल और भूखमरी हो रहा है तो अगला चुनाव में तो सरकार हार जाएगी, तो इसलिए अकाल भूखमरी से बचने से बचाने का प्रयास करता है सरकार। तो ये तीनों सही है, लेकिन चौथा ऑप्शन गलत है। ठीक है, तो गलत छांटना था इसमें। अगला तीसरा क्वेश्चन है, किसी जिले में चालीस ऐसे गांव हैं जहां सरकार ने पेयजल उपलब्ध कराने का कोई इंतजाम नहीं किया है। इन गांवों के लोगों ने एक बैठक की और अपनी ज़रूरतों की ओर सरकार का ध्यान दिलाने के लिए कई तरीकों पर विचार किया। इनमें से कौन सा तरीका लोकतांत्रिक नहीं है? तो जो भी तरीका इन्होंने अपनाया था उसमें से लोकतांत्रिक तरीका कौन नहीं है वो बताना है। तो देखो एक ऑप्शन है सरकारी अधिकारियों को पानी के लिए रिश्वत देना, तो ये लोकतांत्रिक तरीका नहीं है। ठीक है, रिश्वत देना, तो ये चौथा ऑप्शन सही होगा। इनमें से कौन गलत है, फिर से गलत छांटना है। तो लोकतंत्र शासन एक रूप है, शासन का एक रूप है जिसमें वंशानुगत शासन द्वारा शासन चलाया जाता है, तो ये गलत है। लोकतंत्र क्या है कि लोगों के द्वारा चुन करके सरकार बनाया जाता है, और इसमें क्या लिखा हुआ है, लोकतंत्र ऐसा शासन जो वंशा वंशानुगत यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी होता है कि बाप है प्रधानमंत्री तो बेटो प्रधानमंत्री, फिर इस तरह से, तो ये पीढ़ी दर पीढ़ी नहीं होता है। ठीक है, तो ये तीसरा ऑप्शन सही होगा। अगला, इनमें से कौन सा तर्क लोकतंत्र के पक्ष में अच्छा नहीं है, माने गलत कौन बात है उसको बताना है। तो चौथा ऑप्शन देखिए, लोकतंत्र नागरिकों का सम्मान नहीं बढ़ाता है, यह गलत बात है, है ना। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तर्क लोकतांत्रिक नहीं है, फिर से बताना नहीं है लोकतांत्रिक। तो अदालत में पानी को अपने जीवन के आधा के अधिकार का हिस्सा बताते हुए मुकदमा दायर करना, ये लोकतांत्रिक नहीं है।
लोकतंत्र के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? फिर से बोल रहा है सत्य नहीं है, तो ज़्यादातर सत्य नहीं वही बताना है, मैंने गलत ही चीज़ को पूछ रहा है। लोकतंत्र मतभेदों और टकरावों को बढ़ाता है, ये गलत बात है ना। वह कौन सा देश है जहां महिलाएं सन 2015 तक मताधिकार से वंचित थे? माने 2015 तक वोट देने के अधिकार नहीं था महिलाओं को, औरतों को, सऊदी अरबिया में, सऊदी अरब में, है ना। अब वोट देने का अधिकार है। निम्नांकित में कौन से देश गैर लोकतांत्रिक देश है? तो पाकिस्तान गैर लोकतांत्रिक देश है। निम्नांकित में कौन सा देश लोकतांत्रिक देश है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका ये लोकतांत्रिक देश है, बाकी जिम्बाब्वे, पाकिस्तान ये गैर लोकतांत्रिक है। निम्नांकित में से कौन जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति थे जिन्हें सन 2017 में राष्ट्रपति के पद से हटा दिया गया? तो रॉबर्ट मुगाबे था, रॉबर्ट मुगाबे जिसको हटा दिया गया 17 में। किस देश से आंग सान सू की का संबंध है? तो म्यांमार है ना, म्यांमार से संबंध है आंग सान सू, म्यांमार के राष्ट्रपति थे। झारखंड, झारखंड सरकार का वह रूप जिसमें देश का, देश पर लोगों का, लोगों के द्वारा, लोगों के द्वारा शासन होता है, क्या कहलाता है? तो प्रजातंत्र कहलाता है, प्रजा का तंत्र या लोकतंत्र भी कह सकते हैं। आंग सान सू की, की को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आंग सान सू की को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, शांति का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है ना, वही म्यांमार वाला। लोकतंत्र एक शासन प्रणाली है जिसमें क्या होता है, शासकों का चुनाव जनता करती है, ठीक है, आम पब्लिक। लोकता-, लोकतंत्र में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति किसके पास होती है? तो लोगों द्वारा चुने गए जो प्रतिनिधि होती है उन्हीं के पास अंतिम, अंतिम निर्णय लेने की क्षमता होती है, शक्ति होती है। संयुक्त राज्य की, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? तो 5 गो अस्थायी सदस्य हैं जिन्हें वीटो का अधिकार है, ठीक है, जिसमें भारत नहीं है। म्यांमार में किस तरह का शासन सरकार थी? तो मैं म्यांमार में सेना का शासन थी। अभी तो हो गया है, आंग सान सू की को कैद कर दिया गया है, सेना का शासन अभी भी है ना। सैनिक शासन अथवा राजतंत्र किस प्रकार के शासन है? तो ये अलोकतांत्रिक शासन है। यूएन का कौन सा अंग देशों के बीच शांति और सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है? तो सुरक्षा परिषद है ना, सुरक्षा परिषद शांति और सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है। लोकतंत्र जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन है, यह परिभाषा किनके द्वारा दी कही गई है? तो अब्राहम लिंकन ने कहा है ऐसा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों की संख्या एक सौ बानवे है। उन्नीस सौ निन्यानवे में पाकिस्तान में सैन्य तख्तापलट का नेतृत्व किसने किया था? तो परवेज मुशर्रफ ने नेतृत्व किया था, तख्तापलट किया था। जिस शासन प्रणाली में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति लोगों के द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के पास होता है उसको क्या बोलते हैं? तो लोकतांत्रिक सरकार कहते हैं उसको, लोकतांत्रिक सरकार, है ना। लोकतंत्र का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो लोगों का शासन, लोगों का शासन या लोकतांत्रिक का शाब्दिक अर्थ है। इनमें से कौन लोकतंत्र का विशेषता नहीं है? नहीं है बताना। एक ही राजनीतिक दल का शासन, ये गलत बात है ना। लोकतंत्र में बहुत सारा राजनीतिक दल होता है, जो जीत गया वह आ गया, है ना। अगला है, चीन में राष्ट्रपति नियुक्त करने का अधिकार किसे है? तो कम्युनिस्ट पार्टी को ही है, कम्युनिस्ट पार्टी को है।
जिम्बाब्वे कब स्वतंत्र हुआ था? जिम्बाब्वे 1980 में स्वतंत्र हुआ, 1980 में। कौन नागरिकों का सम्मान बढ़ाता है? तो लोकतंत्र। कौन बेहतर निर्णय लेने के लिए की संभावना बढ़ाता है? तो लोकतंत्र। ये पहला चैप्टर से क्वेश्चन था। दूसरा चैप्टर संविधान निर्माण से आते संविधान निर्माण से क्वेश्चन में आते हैं। पहला क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका का लोकतांत्रिक संविधान बनाने में इनमें से कौन सा टकराव सबसे महत्वपूर्ण था? तो गोरे अल्पसंख्यक और अश्वेत बहुसंख्यक का, है ना। तो गोरा और काला में दक्षिण अफ्रीका में बहुत ज़्यादा लड़ाई होता था, यही कारण था लोकतांत्रिक संविधान बनने का, है ना। संविधान बना इसी कारण से। लोकतांत्रिक संविधान में इनमें से कौन सा प्रावधान नहीं रहता? तो शासन प्रमुख का नाम नहीं रहता उसमें, शासन प्रमुख जो चुन के जाता वही होता है। साउथ अफ्रीका में रंगभेद कब खत्म हुआ? तो 26 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में रंगभेद खत्म हुआ था, वही गोरा, गोरा और काला का लड़ाई था वो। पंथ धर्म जिसको बोलते हैं निरपेक्ष का सही अर्थ निम्न में कौन सा है? तो पंथ निरपेक्ष या धर्म निरपेक्ष का सही अर्थ है किसी भी धर्म को अपनाने की सुविधा। अगला है, संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे? तो दो सौ निन्यानवे सदस्य थे संविधान सभा में। संविधान सभा का अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, है ना। अगला है, प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? तो भीमराव अंबेडकर थे, है ना, doctor B R Ambedkar. Nelson Mandela को कब जेल से छोड़ा गया? तो नेल्सन मंडेला को उन्नीस सौ चौरानवे में जेल से छोड़ा गया। बेरोजगार लोगों के लिए बेरोजगारी भत्ते की व्यवस्था करना किससे संबंधित है? तो निर्देशक तत्व से संबंधित है। तीसरा ऑप्शन सही होगा, निर्देशक तत्व। देश का सर्वोच्च कानून है संविधान, सबसे बड़ा कानून। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो दिसंबर 1946 में हुई थी संविधान सभा का पहली बैठक। नेल्सन मंडेला ने रंगभेद नीति का विरोध कब किया? तो नेल्सन मंडेला ने अट्ठाईस में, उन्नीस सौ अट्ठाईस में रंगभेद, वही का गोला गोरा काला का जो लड़ाई था उसका विरोध किया था, इसीलिए जेल में डाल दिया गया था। स्वतंत्र भारत का संविधान कब लागू हुआ? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में। उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा किया गया था? तो जवाहरलाल नेहरू द्वारा। सरकार किसी भी धर्म का पक्ष नहीं लेगी, यह संविधान का कौन सा निर्देशित मूल्य है? धर्मनिरपेक्ष, है ना। लेकिन आजकल उल्टा हो रहा है, बिना धर्म का वोटे नहीं हो रहा। संविधान का वह कथन जिसमें कोई देश अपने संविधान के बुनियादी मूल्यों और अवधारणाओं को स्पष्ट ढंग से कहता है, क्या कहलाता है? तो उसको प्रस्तावना कहते हैं। क्या कहते हैं वो? प्रस्तावना। अगला है, विश्व का सबसे बड़ा एवं लिखित संविधान किस देश का है? तो भारत का है सबसे बड़ा संविधान और लिखित। भारत के संविधान की व्याख्या का अधिकार किसको है? सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय। किस देश को 1980 में अल्पसंख्यक गोरों के शासन से मुक्ति मिली? तो दक्षिण अफ्रीका को। किस वर्ष भारतीय संविधान की प्रस्तावना धर्म, धर्म में धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया। भारत का संविधान कब बना? तो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में बना था, लेकिन लागू हुआ था 50 में। The long walk to freedom किसके द्वारा लिखित आत्मकथा है? तो ये नेल्सन मंडेला द्वारा लिखी आत्मकथा the long walk to freedom, आज़ादी के लिए बहुत लंबा लड़ाई। भारत की संविधान के निर्माता कौन थे? भीमराव अंबेडकर। प्रत्येक नागरिक को अपना प्रतिनिधि चुनने और जनप्रतिनिधि के तौर पर चुने जाने का अधिकार कौन देता है? तो संविधान देता है। रंगभेद की नीति इनमें से किस देश में प्रचलित थी? तो दक्षिण अफ्रीका में थी। दक्षिण अफ्रीका का प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो नेल्सन मंडेला थे। भारतीय संविधान सभा के लिए कब चुनाव कराए गए थे? तो जुलाई 1946 में। अगला क्वेश्चन है, संविधान के संबंध में इनमें से कौन सा कथन असत्य माना गलत है? तो यह सरकार के अधिकारों को की सीमा नहीं बताता है, ये गलत बात, अधिकार की सीमा बताता है। इनमें से कौन भारतीय संविधान सभा के सदस्य नहीं थे? तो महात्मा गांधी संविधान सभा के सदस्य नहीं थे, बाकी पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, बी आर अम्बेडकर थे, राजेंद्र प्रसाद सब थे, महात्मा गांधी नहीं थे। इनमें से भारतीय संविधान का बुनियादी मूल्य कौन नहीं है? तो असह असहिष्णु का लिखा हुआ असहिष्णुता है ना। मोतीलाल नेहरू और कांग्रेस के अन्य आठ नेताओं ने भारत का एक संविधान किस सन में लिखा? तो भारत का एक संविधान मोतीलाल नेहरू और कांग्रेस के आठ गो और नेता मिलकर लिखा था उन्नीस सौ अट्ठाईस में, है ना। इनमें से कौन सम्मिलित नहीं है, कौन नहीं है होता? इंदिरा गांधी संविधान सभा का सदस्य थी, गलत बात है, इंदिरा गांधी तो कल परसों की थी, उस समय नहीं तो नहीं वो रही होगी। चुनावी राजनीति तीसरा चैप्टर। भारत के चुनाव लोकतांत्रिक है, यह बताने के लिए इनमें से कौन सा वाक्य सही कारण नहीं देता? नहीं बोल देता है, दिमाग खराब कर देगा। भारत में दुनिया का सबसे ज़्यादा मतदाता है, ये नहीं है तो नहीं रहेगा, उसको ध्यान देना बाबू, है ना, नहीं वाला ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है। चुनाव क्यों होते हैं इस बारे में इनमें से कौन सा वाक्य ठीक नहीं? देखिए फिर से नहीं है। तो चुनाव लोगों को न्यायपालिका की काम के कामकाज का मूल्यांकन करने का अवसर देता है, तो ये नहीं है, है ना। लोकसभा के लिए अनुसूचित अनुसूचित जाति की कितनी सीटें आरक्षित है? तो अनुसूचित जाति के लिए उनासी सीटें आरक्षित है। वोट देने का अधिकार किसे प्राप्त नहीं है? तो वोट देने का अधिकार विक्षिप्त एवं अपराधी लोग को नहीं है, माने जो विलुप्त है माने और अपराधी। चुनाव में कौन खड़ा हो सकता है? तो मतदाता जिसकी उम्र 25 वर्ष हो खड़ा हो सकता है। चुनाव किस प्रकार लोकतांत्रिक बनाता है? तो चयन का अधिकार है, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होता है, चयन की स्वतंत्रता होता है, तो सभी सही है, चौथा ऑप्शन। भारत में कितने संसदीय निर्वाचित क्षेत्र में बांटा गया है? भारत को 543 संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में बांटा गया है। भारत में प्रत्येक मतदाता को कितने मत डालने का अधिकार है? तो एक मत डालने का अधिकार है ना, प्रत्येक मतदाता को एक ही वोट डालने का अधिकार है।
लोकसभा का अनुसूचित जनजातियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित है? अनुसूचित के लिए इकतालीस सीट आरक्षित है। सऊदी अरब में महिलाओं को मताधिकार दिया गया 2015 में। कागज का एक छोटा सा टुकड़ा जिस पर सभी उम्मीदवारों के नाम और चुनाव चिन्ह छापे होते हैं ताकि उस पर मोहर लगाकर वोट अपने पसंद जाहिर कर सके वोटर, तो उसको क्या बोलते हैं? तो मतपत्र कहते हैं, वोट पत्र है ना, मतपत्र जिसमें वोट देते हैं। चुनाव घोषणा पत्र कौन घोषित करता है? तो राजनीतिक दल घोषित करता है घोषणा पत्र। चुनाव घोषणा पत्र माने हमको जिताओ तो हम ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, ऐसा नलक नाली बना देंगे, सड़क बना देंगे, ऐसे नौकरी देंगे, तो ये घोषणा पत्र है, राजनीतिक दल नहीं करता है। चुनाव चिन्ह कौन प्रदान करता है? तो चुनाव आयोग देता है चुनाव चिन्ह। कुछ राज्यों में निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या ज़्यादा होती है तो मतदाता अधिक होने के कारण, आबादी होने के कारण, अधिक होने के कारण। चुनाव के लिए वार्ड नामक निर्वाचक क्षेत्र बनाए जाते हैं। वार्ड पंचायत और नगर निकाय में बनाया जाता है ना, वार्ड नंबर एक दो तीन होता है ना ऐसे। जनमत संग्रह क्या है? तो एक महत्वपूर्ण राष्ट्रीय मुद्दे पर सभी लोगों का वोट जनमत संग्रह है। उन्नीस सौ सतहत्तर में किसने लोकतंत्र बचाओ का नारा दिया था? तो जयप्रकाश नारायण ने। अगला क्वेश्चन है, भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा क्या है? तो वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा भारत में अठारह वर्ष है, अठारह वर्ष है ना। किस नेता ने गरीबी हटाओ का नारा दिया? तो इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। मुख्य निर्वाचन आयुक्त का चुनाव निम्न में कौन करता है? तो भारत का राष्ट्रपति करता है मुख्य निर्वाचन आयोग का चुनाव। अगला चैप्टर संस्थाओं का कामकाज में आते हैं फटाफट। चौथा चैप्टर, निम्न में कौन राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा होता है? तो गृह मंत्रालय का सचिव। यदि आपको भारत का राष्ट्रपति चुना जाए तो आप निम्न में से कौन सा फैसला खुद कर सकते हैं? तो क्या फैसला कर सकते हैं अगर आप राष्ट्रपति हो? तो दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयकों पर पुनर्विचार के लिए कह सकते हैं। माने कोई विधेयक पास हुआ, विधेयक यानी कोई भी नियम कानून, कोई कानून पास हो रहा है तो उस पर पुनर्विचार माने फिर से विचार करने को कह सकते हैं प्रधान अगर राष्ट्रपति है तो, है ना। न्यायपालिका के बारे में निम्नांकित में से कौन सा बयान गलत है? कौन गलत है वो बताना। न्यायपालिका कार्यपालिका से स्वतंत्रता, अगर किसी नागरिक के अधिकारों का हनन होता है तो वह अदालत में जा सकता है, तो सही। न्यायपालिका के बारे में निम्नांकित में से कौन सा बयान गलत है बोला है ना, तो कार्यपालिका स्वतंत्र तीसरा हो जाएगा ना, तीसरा गलत है। निम्नांकित राजनीतिक संस्थाओं में से कौन सी संस्था देश के मौजूदा कानून में संशोधन कर सकता है? तो संसद कानून में संशोधन कर सकता है। राज्य का सर्वोच्च प्रधान कौन है? तो राष्ट्रपति है, है ना, नाम का खाली है ना, काम का प्रधानमंत्री है। संसद के कितने सदन होते हैं? तो दो सदन होते हैं, लोकसभा राज्यसभा। मंडल कमीशन किसकी अगुवाई में संपन्न हुआ? तो बीपी मंडल के अगुवाई में। लोकसभा में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो लोकसभा में पाँच सौ पैंतालीस सदस्य हैं।
वित्त मामले कौन अधिकारों का उपयोग करता है? तो वित्त मामले, वित्तीय मामले जो है लोकसभा के अधिकारों का उपयोग करता है। भारतीय रक्षा बल का सर्वोच्च अधिकारी होता है, रक्षा बल का सर्वोच्च अधिकारी राष्ट्रपति है। कौन सी संस्था नागरिक और सरकार के झगड़ों का निपटारा करते हैं? तो सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति द्वारा चयनित नहीं होता? तो चुनाव आयुक्त तो भारत के राष्ट्रपति चयन करते हैं। भारत का मुख्य न्यायाधीश भी, राज्य का गवर्नर भी, लेकिन राज्य के मुख्यमंत्री ये राष्ट्रपति नहीं चुनता है, इसको तो जनता चुनते हैं, ठीक है। मौलिक अधिकारों की रक्षा के रक्षा के रूप में कौन काम करता है? तो भारतीय न्यायपालिका। अगला है भारतीय संसद के अंग नहीं है। भारतीय संसद के अंग राष्ट्रपति है, राज्यसभा है, लोकसभा है, सर्वोच्च न्यायालय नहीं है। भारतीय नागरिकों के अधिकार व स्वतंत्रता का रक्षक कौन है? तो न्यायपालिका है। निम्नलिखित में से कौन सी संस्था कानून बनाती है? संसद कानून बनाती है। क्वेश्चन रिपीट कर रहा है। प्रधान, भारत में प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है ना, शपथ राष्ट्रपति दिलाता है। तृतीय, द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग, मंडल आयोग कब नियुक्त किया गया था? तो ये उन्नीस सौ उनासी में। संसद का लोअर हाउस किसे कहते हैं? तो लोकसभा को लोअर हाउस कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज को कैसे हटाया जा सकता है? तो संसद द्वारा महाभियोग के माध्यम से जज को हटाया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट का। लोकसभा का पीठासीन अधिकारी कौन होता है? तो स्पीकर होता है। राज्य स्तर पर विधायिका को क्या कहते हैं? तो विधानसभा कहते हैं। राज्यसभा की सभापति होते हैं उपराष्ट्रपति। और राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो पाँच वर्ष का होता है। कौन सा कार्य भारत के न्यायपालिका का नहीं है? तो चुनाव कराना न्यायपालिका का काम नहीं है, ये चुनाव आयोग का काम है। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राज्यसभा कुल कितने सदस्य हो सकते हैं? राज्यसभा में अढ़ाई सौ सदस्य। राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो बारह सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। बारह या आठ, कमेंट करिएगा इसका आंसर, आठ या बारह, बारह होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री की सिफारिश पर मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति करता है। दूसरी पिछड़ा जाति आयोग की अध्यक्षता किसने की? तो पीवी मंडल ने। ये क्वेश्चन भी रिपीट कर रहा है। सरकार का प्रमुख कौन होता है? तो सरकार का प्रमुख प्रधानमंत्री है। भारत के न्यायपालिका प्रशासन को कौन नियंत्रित करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रपति को कौन सलाह एवं मंत्रणा देता है? प्रधानमंत्री सलाह मंत्रणा देता है। भारत सरकार ने दूसरी पिछड़ी जाति आयोग कब गठित किया था? तो उनासी में। उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सरकार को जारी किया गया एक औपचारिक लिखित आदेश को रीट कहते हैं ना, रीट।
लोक, लोकतांत्रिक अधिकार, पांचवा चैप्टर से क्वेश्चन आते हैं फटाफट। हाँ, इनमें से कौन सा मौलिक अधिकारों के उपयोग का उदाहरण नहीं है? फिर से नहीं है, है? तो बच्चों द्वारा माँ बाप के संपत्ति विरासत में पाना ये मौलिक अधिकार का उपयोग का उदाहरण नहीं है ना। ये तो मौलिक अधिकार है, नहीं तो माँ बाप का संपत्ति में बेटा का हक रहबे करेगा बच्चों का। इनमें से कौन सी स्वतंत्रता भारतीय स्वतंत्रता भारतीय नागरिकों को नहीं है? कौन सी स्वतंत्रता भारतीय नागरिक को नहीं है वो बताना है। तो सशस्त्र विद्रोह में भाग लेने का स्वतंत्रता नहीं है, माने हथियार के साथ विद्रोह में भाग लेना। भारतीय संविधान इनमें से कौन सा अधिकार देता है? तो काम का अधिकार देता है, पर्याप्त जीविका का अधिकार, अपनी संस्कृति की रक्षा का अधिकार, निजता का अधिकार है। तो कौन सा अधिकार देता है? तो भारतीय संविधान तो सभी अधिकार देता है। तो इसमें आंसर दिया हुआ है अपनी संस्कृति की रक्षा का अधिकार, सभी होना चाहिए ना, गलत है। मानवाधिकार आयोग किस वर्ष लागू हुआ, लागू किया गया? तो उन्नीस सौ तिरानवे में। कौन सा देश वंशानुगत राजा द्वारा शासित होता है और नागरिकों को राजा चुनने या बदलने का अधिकार नहीं है? तो सऊदी अरब। विश्व मानव मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? <clears throat> दस दिसंबर को। कोसोवो किस देश का एक प्रांत है? तो युगोस्लाविया का है। संविधान द्वारा किस बुराई को गैर कानूनी घोषित नहीं किया गया है? तो अंतर्जातीय विवाह, अंतर्जातीय विवाह को गैर कानूनी घोषित नहीं किया गया है, है ना, <clears throat> संविधान में। अगला है अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार गठन संगठन का क्या नाम है? तो एमनेस्टी इंटरनेशनल। स्वच्छ भारत अभियान भारत सरकार द्वारा कब आरंभ किया गया? तो स्वच्छ भारत अभियान दो अक्टूबर 2014 को लागू किया गया। वह व्यक्ति जो बिना कोई वेतन लिए अपने स्वामी की सेवा करता है और अधिकार नाम की चीज का उसके जीवन से दूर दूर तक कोई संबंध नहीं, उसको क्या कहते हैं? तो उसको दास कहते हैं। निम्न में कौन मौलिक अधिकार नहीं है? मौलिक अधिकार, समानता का अधिकार, स्वतंत्र, ये सब है। व्यक्ति कार्य के प्रभाव का उपयोग, ये मौलिक अधिकार नहीं है। किस अधिकार को चौवालीसवें संशोधन में मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया? तो संपत्ति के अधिकार को, है ना, संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया चौवालीसवें संशोधन करके। संवैधानिक उपचारों के उपचार द्वारा किन अधिकारों की रक्षा होती है? तो मौलिक अधिकारों की रक्षा होती है ना। राष्ट्र मानवाधिकार कार्य का कार्य नहीं है तो आरोपी को सजा देना, ये कार्य नहीं है इसका, मानवाधिकार का। अगला, इनमें से एक राजनीतिक अधिकार है। कौन राजनीतिक अधिकार? वोट देने और चुनाव लड़ने का अधिकार, ये राजनीतिक अधिकार है। झगड़ा, घूमना, भोजना, ये सब थोड़ी राजनीतिक अधिकार है। भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्रदत्त है? तो छह मौलिक अधिकार प्रदत्त है, सात था जिसमें से एक को हटा दिया गया। गिरफ्तार किए गए या हिरासत में लिए गए किसी व्यक्ति को कितनी अवधि के अंदर निकट के मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत करना होता है? तो चौबीस घंटे के अंदर।
अगला है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। उपचार के अधिकार को हमारे संविधान की आत्मा और हृदय किसने कहा? तो भीमराव अंबेडकर ने कहा। ठीक है, तो ये रहा पूरा ना, का नागरिक शास्त्र का mcq। इतना कर लीजिएगा, इसी से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब क्या बच गया, अर्थशास्त्र बच गया, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स लेकर आते हैं। Thanks for watching, जय हिंद, शुक्रिया।